Hello and welcome to Zorawar classes. Last class में हम लोगों ने बात करी थी रूल्स ऑफ DIVISIBILITY के बारे में, जिसमें डिफरेंट नंबर्स के रूल्स ऑफ DIVISIBILITY हम लोगों ने डिस्कस करी थी। तो आज हम उसी टॉपिक को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करके देखते हैं। जैसे हमने दो, तीन, चार, पाँच, सात, ठीक है, तो आज उससे रिलेटेड आगे करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, अब ये साथ के साथ हम लोग रिवाइज भी करते चलेंगे। जैसे पहला क्वेश्चन देख सकते हैं, यदि one five seven Y two three four is divisible by three, यदि ये एक संख्या दी हुई है और ये कंप्लीट तीन से पूरी तरीके से डिवाइड होती है, तो सबसे पहले तीन का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है कि जो भी ये नंबर हमारा दिया गया है one five seven Y two three four, अगर हम इनके डिजिट्स को ऐड करें और डिजिट को ऐड करने के बाद जो नंबर हमारे पास आता है अगर वो तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है तो ये नंबर भी कंप्लीटली डिविजिबल होगा। तो ऐड करते हैं, चार तीन सात दो नौ सात सोलह, सोलह पाँच इक्कीस और एक बाईस, यहाँ तक आया बाईस। बाईस तो तीन से पूरी तरीके से भाग होता नहीं है, तो अगर यहाँ पर दो और आ जाए तो बाईस और ये दो क्या हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, और चौबीस हमारा तीन से पूरी तरीके से भाग होता है तो ये नंबर भी तीन से पूरी तरीके से भाग हो जाएगा। अगर यहाँ पे y की जगह क्या आ जाए, दो आ जाए, तो यहाँ पर C would be correct answer, right. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब जैसे तीन का था वैसे ही अब यहाँ पे अगला रूल आता है। ये नंबर है हमारे पास six seven Y four eight three is completely divisible by nine. अब एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं हम कि एक मिनट, फोर एट थ्री, तो ये नाइन का बिल्कुल तीन से मिला जुला ही है। इसमें भी हमें डिजिट को ऐड करना पड़ता है और डिजिट को ऐड करने के बाद जैसे उसमें क्या होता है, उसमें तीन से डिवाइड होना चाहिए, यहाँ पे नाइन से डिवाइड होना चाहिए। कई बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं, वो कहते हैं कि जो तीन से डिवाइड होगा वो नौ से भी होगा। ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, ओके। तो आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा। तो ऐड कर लेते हैं, आठ तीन ग्यारह, चार पंद्रह और एक सोलह, छः बाईस और सात उनतीस, राइट। अब उनतीस नौ तिया सत्ताईस होता है। ऑप्शन से भी आप देख सकते हैं, अगर दो जोड़ेंगे इकतीस नहीं होता, पाँच जोड़ा चौंतीस नहीं होता, अगर हम इसमें सात जोड़ दें तो उनतीस और सात कितना हो गया, छत्तीस, जो कि नौ से कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है। तो अगर यहाँ y की जगह सेवन आ जाए तो ये जो नंबर हमारा फॉर्म होगा six seven y seven four eight three, ये नंबर 9 से पूरी तरीके से भाग होगा। तो यहाँ पे option number C would be the correct answer. Right, clear हो रहा है? आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, जो जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं रूल्स ऑफ डिविजिबिलिटी में, और जो थोड़ा सा टिपिकल भी है, इसलिए इसको, ए, इसके क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चंस हम थोड़े ज़्यादा करके देखेंगे, वो है डिविजिबिलिटी बाय 11। मैं इसको एज इट इज लिख देता हूँ, one Y three Y and six. अब रूल क्या है, 11 से डिवाइड होने के लिए हम कहीं से भी शुरुआत करते हैं, हमने एक छोड़ करके एक डिजिट को ऐड करना है और जो रिमेनिंग डिजिट बच गए हमें उसे ऐड करना है। अब हमने कर लिया यहाँ पे एक छोड़ के 6 3 9 और 1 10, और यहाँ पे वाई वाई दो वाई। रूल क्या है कि इनको जो ऐड आए ऑड प्लेस और इवन प्लेस पे ऐड करने के बाद उनका डिफरेंस या तो 0 या 11, 22, 33 इस तरीके से होना चाहिए, राइट। अब यहाँ पे क्या है, हम नॉर्मली अगर कुछ नहीं दिया तो हम यहाँ पे 0 मान के चलेंगे। अब 10 माइनस टू वाई इक्वल्स 0, तो 10 इक्वल्स क्या हो गया, टू वाई हो गया, सॉरी यहाँ पे गलती हो गई, 10 equals two y, then y की वैल्यू कितनी आ गई, ten upon two, that is five. तो यहाँ पर ऑप्शन सी हमारा होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। अब क्योंकि ये 11 का थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है इसलिए इसके एक दो क्वेश्चन और लेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, देख सकते हैं आप लोग, यदि y एक ऐसा अंक है जिसके कारण यहाँ पर ये संख्या 11 से विभाज्य हो जाता है, तो नंबर ले लेते हैं हम 5 8 2 4 एंड y। हमें क्या करना है, सेम काम, एक छोड़ करके एक आगे बढ़े और जो बाकी रिमेनिंग हो गया उसको हम अलग से जोड़ लेंगे। तो ये कितना आ गया, 7 प्लस वाई, और इसको जोड़ा तो ये कितना आ गया, 8 और 4 12, राइट। अब, अब देखिए, अब इसमें ये भी नहीं होना है कि आप पहले किसे रख सकते हैं, जैसे वो ज़रूरी नहीं है कि माइनस करके 0 आए। हम इनमें बड़ा छोटा ये कोई रूल नहीं है कि इसको जोड़ने के बाद ये पहले लेंगे या ये बाद में लेंगे। अगर आंसर आपका 0 या माइनस इलेवन माइनस ट्वेंटी टू तो वो भी 11 से कम्प्लीटली डिविजिबल होगा, तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। इसको सॉल्व कर लेते हैं, y इक्वल्स क्या हो जाएगा, ये 12 और ये 7 इधर आके माइनस हो जाएगा, then y equals 5। Means अगर ये यहाँ पे y की जगह 5 हो तो ये नंबर 11 से पूरी तरीके से भाग होगा। तो यहाँ पर option A would be the correct answer.
क्लियर हो रहा है? चलिए एक और देख लेते हैं इसी क्वेश्चन को, क्योंकि थोड़ा सा मैंने कहा ना टिपिकल है ये ग्यारह का, और जो बच्चे अभी शुरुआत कर रहे हैं उनको कंफ्यूजन रहती है। देखिए बच्चे, मैं यहाँ पर लेकर के चलता हूँ उस बच्चे को जिसको कि बिल्कुल नहीं पता है, तो मैं बिल्कुल बेसिक से शुरुआत कर रहा हूँ, ठीक है। आप समझते चलेंगे और साथ में कॉपी पेन रखेंगे, मेरे साथ सॉल्व करते चलेंगे, ज़्यादा समझ आएगा, ठीक है। तो अगला प्रश्न ले लेते हैं, seven three eight Y six Y. अब ये भी क्या है, ये एक नंबर है जो कि ग्यारह से पूरी तरीके से विभाज्य है। हमने शुरुआत यहाँ से कर दी, एक छोड़ करके एक, एक छोड़ करके एक, आगे हमें जाने की जरूरत नहीं है। और जो रिमेनिंग नंबर्स बच गए वो ऐसे ले लिया हमने। अब क्या हो गया, आठ सात पंद्रह, पंद्रह और छः इक्कीस आ गया। और इधर देखा छः, sorry three plus, three plus two Y आ गया। ये कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, राइट। अब देखिए सॉल्व कर लेते हैं इसको, इक्कीस में से तीन गए। अब मैंने कहा ना कि ये ज़रूरी नहीं कि हम इसमें से माइनस करें, हम जैसे आता है हम वैसे सॉल्व कर लेंगे इसको। माइनस में भी आए तो भी हमारी कोई दिक्कत नहीं है, ओके। यहाँ हम इसको ऐसे भी रख सकते हैं कि ये दोनों क्या आने चाहिए, बराबर होने चाहिए। अब बराबर होगा तो भी क्या आएगा, इसका मतलब क्या है कि इनको माइनस करेंगे तो ज़ीरो आएगा। तो आप कैसे भी करके सॉल्व कर सकते हैं, मैं जितने तरीके पॉसिबल होता है मैं सब में बता देता हूँ आपको। अब यहाँ पे इक्कीस में से तीन गए, अठारह इक्वल्स दो वाई, तो वाई की वैल्यू क्या आ गई, नाइन आ गई, राइट। तो अगर यहाँ पर दिया हुआ नंबर अगर ये होता seven three eight nine six nine, तो ये नंबर ग्यारह से पूरी तरीके से भाग होता, राइट। तो यहाँ पे नाइन मीन्स सी आपका करेक्ट आंसर होगा, राइट। क्लियर हो रहा है? चलिए अब थोड़ा सा इसी को आगे बढ़ाते हैं और इससे जो अगला लेवल है क्वेश्चन का वो एक बार देख लेते हैं। अठारह, अब देखिए यहाँ पे सारे आपको रिवाइज हो जाएंगे। पहले हम बात कर लेते हैं सिक्स की। रूल्स ऑफ DIVISIBILITY में सिक्स का रूल क्या था कि यदि कोई नंबर दो से डिवाइड होता है और तीन से भी डिवाइड होता है तो वो नंबर छः से भी डिवाइड होगा। अगर दो से हो रहा है और तीन से नहीं हो रहा है तो ये छः से डिवाइड नहीं होगा। अगर दो से नहीं हो रहा है और तीन से हो रहा है तो भी ये छः से डिवाइड नहीं होगा। अब देखिए ये रूल आपका हर जगह फॉलो होगा और ऐसे बताए हुए नहीं है जो बुक्स में नहीं है, और क्वेश्चन उन्हीं के ऊपर आएंगे। जैसे आपसे पूछ लिया क्वेश्चन बारह के ऊपर, तो बारह में आपको देखना रहेगा जो तीन से हो जाए और चार से हो जाए, जो तीन और चार से दोनों से हो जाएगा वो बारह से भी हो जाएगा। अगर तीन से नहीं हुआ, चार से हो रहा है तो बारह से नहीं होगा। अगर चार से नहीं हुआ और तीन से हो रहा है तो भी बारह से नहीं होगा, राइट। इसी तरीके से बारह का हो गया, अठारह में क्या होना चाहिए, तो यहाँ पर जो को प्राइम नंबर्स हैं वो आ जाएगा दो और नौ। मीन्स अगर दो से हो रहा है और नौ से भी हो रहा है तभी ये नंबर आपका अठारह से भी कम्प्लीटली डिविजिबल होगा। अब इसी तरीके से मैं साथ के साथ बहत्तर का भी देख लेते हैं। अगर सेवेंटी टू है तो वहाँ पर भी क्या होगा, वहाँ पे एट एंड नाइन हो जाएगा। अगर एट से डिवाइड हो रहा है और नाइन से भी डिवाइड हो रहा है तो सेवेंटी टू से डिवाइड होगा। तो अगर अब इसी में बहुत सारे आ सकते हैं, पंद्रह का आ सकता है, इक्कीस का आ सकता है, बहुत सारे। पंद्रह का आ गया, तीन और पाँच से होना चाहिए, तो वो आप लोग उस अकॉर्डिंग देख लेंगे और प्रैक्टिस कर लेंगे। अगर दिक्कत आती है, अच्छा बच्चे वन मोर थिंग, मैं ये चाहूँगा कमेंट सेक्शन में आप लोग अपनी प्रॉब्लम डिस्कस करें, क्योंकि मुझे नहीं पता कि मैं कैसे ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स के साथ डील कर रहा हूँ। अगर यहाँ पे बहुत ईजी लेकर के चल रहा हूँ तो वो आप लोग वो बताएँ, बहुत स्पीड से चल रहा हूँ तो आप लोग वो बताएँ, क्योंकि यहाँ पे सभी स्टूडेंट टीचर्स हैं और हम लोग का क्या मानना है कि चाइल्ड सेंटर्ड क्लास होनी चाहिए। तो चाइल्ड सेंटर्ड क्लास तभी होगी जब आप लोग अपनी प्रॉब्लम शेयर करेंगे हमसे, ताकि जो भी नेक्स्ट वीडियो है हम उसको करेक्ट करने की कोशिश कर सकें। ओके, अब फिर से देख लेते हैं एक बार, अठारह से पूर्णतया विभक्त नहीं है। यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, नहीं है, इस पे सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। नॉर्मली हम लोग क्वेश्चन देखते हैं अठारह, नौ और दो से हो गया तो हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या है, नहीं है, तो ये बहुत ही इजी हो जाएगा, क्योंकि हमें क्या चेक करना है कि वो दो से और नौ से। आ, तो देख सकते हैं यहाँ पे दो का क्या है रूल, दो चार छः आठ जीरो होना चाहिए, तो इन तीन के लास्ट में छः है, मीन्स ये दो से हो जाएगा। ये यहाँ पे लास्ट में क्या है, तीन है, तो मीन्स ये संख्या दो से डिवाइड नहीं होगी। अब अगर नौ से हो भी जाए तो हमें क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि इन दोनों से होनी चाहिए तभी तो अठारह से हो पाएगी। इसका मतलब यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, D would be correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। ये कुछ अगली टाइप के क्वेश्चंस माने जाते हैं, इसको भी देख लेते हैं एक बार। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि तीन चार दो आठ में कौन सी न्यूनतम संख्या घटाए कि प्राप्त संख्या तेरह से पूर्णतया विभक्त हो। अब ऐसे प्रश्न आपके दो तरीके से आ सकते हैं, क्या घटाएं, यहाँ पे हो सकता है क्या जोड़ें। तो एक बार इस कंसेप्ट को समझ लेंगे। इसके लिए हम कंप्लीट डिवाइड करके देखते हैं। तेरह से हम इसको भाग दे देते हैं, तीन चार दो आठ, तेरह दूनी छब्बीस, आठ दो, तेरह छिक अठहत्तर, चार आठ तेरह तिया उनतालीस, राइट। अब यहाँ पर क्या आ गया, रिमाइंडर हमारा नौ आ गया। अब देखिए यहाँ पर क्या है, क्या संख्या घटाएँ, इसमें से क्या संख्या घटाएँ, तो ये घट पूर्णतः विभक्त होने के लिए क्या होना चाहिए, पूर्णतः विभक्त होने की शर्त क्या है कि जो हमारा शेष है या जो रिमाइंडर है वो रिमाइंडर क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। Remainder must be equivalent to zero. अब यहाँ पर तो नौ आ गया, तो ये नौ कब किस शर्त में नहीं आएगा, अगर ये नौ इस संख्या में नहीं होता तो यहाँ पर रिमाइंडर क्या बचता हमारा, जीरो बचता। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, कौन सी संख्या घटाएँ तो नौ घटाएँगे, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाता, नौ हो जाता। ओके, अब इसी को आगे बढ़ लेते हैं इस क्वेश्चन में, कहते क्या जोड़ें, घटाए की जगह अगर प्रश्न में होता क्या जोड़ें, अगर ये होता तो क्या करना होता। फिर से हमारे पास क्या करना है, हमें शेष क्या लेकर के आना है, जीरो लेकर के आना है। तो जीरो के लिए क्या, या तो ये नौ हटा दे या फिर क्योंकि हम इसे तेरह से भाग दे रहे हैं तो या, अगर यहाँ पर तेरह हो जाए तो क्या होगा, तेरह से डिवाइड हो जाएगा और रिमाइंडर क्या बच जाएगा, जीरो बच जाएगा। तो यहाँ पे तेरह लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, नौ है, अगर यहाँ पे चार और ऐड हो जाए तो ऑब्वियसली बात है यहाँ तो ऐड कर नहीं सकते, मीन्स हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे चार ऐड करना पड़ेगा। मीन्स अब क्वेश्चन और भी पूछ सकता है, तो वो संख्या कौन सी होगी जो आ, क्या जोड़ें, जोड़ने के बाद वो कौन सी संख्या होगी, तो हमें क्या करना पड़ेगा, अगर घटाने की बात करी तो three four two eight minus nine कर देंगे, अगर वो कहे कि क्या जोड़ें तो थ्री फोर टू एट में हम प्लस फोर कर देंगे। अब वो क्वेश्चन कैसे भी आ सकता है, आप उसी के अकॉर्डिंग अपना सॉल्व कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। जैसा कि देख सकते हैं ये प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है, कई बार Dsssb वगैरह में ये प्रश्न आता है। यहाँ पर एक पैटर्न फॉलो होता है, कह रहे यदि किसी संख्या को 136 से भाग देने पर 36 प्राप्त होता है तो उसी संख्या को 17 से भाग दें तो क्या शेषफल प्राप्त होगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे ऐसे क्वेश्चन में ये जो दो नंबर होंगे ये आपस में डिविजिबल होंगे हमेशा, ये पैटर्न फॉलो होता है। अब अगर समझना है जैसे यहाँ पर आ, कोई संख्या क्या संख्या है तो हम एक बार मान करके देख लेते हैं। सपोज हम एक संख्या ले लेते हैं चौदह और संख्या मान लेते हैं तेईस, और प्रश्न हमने ये चेंज कर दिया, चौदह से भाग देने पर देख लेते हैं क्या शेष बचेगा, चौदह एकम चौदह, यहाँ पे नौ शेष बच गया। अब जैसा कि पैटर्न है 136 है तो 17 है, क्योंकि 136 17 से भाग हो जाता है, तो हम इसी तरीके से लेते हैं 14 है तो हम सात ले लेते हैं कि अगर इस संख्या को हमने सात से भाग दिया तो कितना शेष बचेगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं तेईस, सात तिया इक्कीस और दो, यहाँ पे क्या रिमाइंडर बचेगा दो। पर प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे इस क्वेश्चन में ये जो संख्या ये तेईस है, ये दिया हुआ नहीं रहेगा। और भी हम कर सकते हैं, दो से अगर भाग देंगे तो क्या बचेगा वो भी आप देख सकते हैं। ठीक है, तो देखिए क्या करना है। अब पैटर्न क्या फॉलो होता है कि जो रिमाइंडर है अगर उसी को सिर्फ सात से भाग दे दिया जाए तो हमारा आंसर यहाँ पर आ जाएगा, राइट। आंसर दो था, यहाँ पर भी दो ही आया। आप और इसको छोटा करके या आप और कोई डिफरेंट नंबर लेकर के इस पैटर्न को चेक कर सकते हैं। अदरवाइज जब क्वेश्चन आएगा तो वहां पर हमेशा ही ये पैटर्न फॉलो होता रहेगा। तो यहाँ पर अब चेक कर लेते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो हमें क्या करना रहेगा, छत्तीस को बस सत्रह से भाग दे करके देख लेना है। छत्तीस को भाग दिया, सत्रह दूनी चौंतीस, दो रिमाइंडर बचा, तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर दो हो जाएगा। Means D would be our correct answer. आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन करते हैं इसी सेम पैटर्न के, देखते हैं। यहाँ पर है एक सौ पचानवे से विभक्त करने पर सैंतालीस रिमाइंडर बचता है। अगर एक सौ पचानवे से भाग दे रहे हैं तो सैंतालीस रिमाइंडर बच रहा है, तो पंद्रह से भाग देंगे तो क्या बचेगा। अब देख सकते हैं सेम पैटर्न यहाँ पर है, एक सौ पचानवे पंद्रह से डिविजिबल हो रहा है, तो हमें जस्ट क्या करना पड़ेगा, जो अभी हम लोगों ने तरीका सीखा, पैटर्न सीखा, हमें बस पंद्रह से सैंतालीस को भाग दे देना है। पंद्रह तिया पैंतालीस, ये आ गया दो, तो यहाँ पर भी राइट आंसर क्या हो जाएगा दो, means option number D would be correct answer. I hope आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, सेम इसी पैटर्न पर है, क्योंकि इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं थोड़े ज़्यादा क्वेश्चन ले लेता हूँ। ओके, एक सौ छप्पन से भाग देने पर उनतीस प्राप्त होता है। ओके राइट, तेरह से भाग देने पर कितना शेषफल प्राप्त होगा। अब फिर अगेन आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, एक सौ छप्पन तेरह, तेरह से एक सौ छप्पन भाग हो जाता है, मीन्स तेरह एक सौ छप्पन का डिविजिबल है। तो हमें जस्ट क्या करना है, उनतीस शेष हो रहा था, हमें जस्ट उनतीस को यहाँ पे भाग दे देना है। तेरह दूनी छब्बीस, तीन हमारा शेष बचा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। Means option number D would be our correct answer. तो आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट क्लास में हम लोग और करेंगे और क्लासेस रेगुलर होंगी। तो मेरा आप लोगों से निवेदन है कि जब भी मेरी क्लास अटेंड करें, कॉपी पेन साथ में लेकर के बैठे और कमेंट सेक्शन में प्रॉब्लम्स जो चीज़ नहीं समझ में आ रही है वो प्रॉब्लम डालें, चाइल्ड सेंटर्ड हमें करनी है, इस तरीके से डालें ताकि आ, मुझे भी पढ़ाने में, क्योंकि जब तक टीचर और स्टूडेंट के बीच में इंटरेक्शन नहीं होता है तब तक पढ़ाई इम्पैक्टफुल नहीं रहती है। तो I hope आप लोग कमेंट में अपनी प्रॉब्लम डालेंगे, क्या समझ में नहीं आ रहा है वो, या क्या समझना चाहते हैं। अगर मेरे से कुछ इसी टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस रह जाते हैं आप लोग वो भी सजेशन बॉक्स में भी डाल सकते हैं। चलिए, ओके, thank you.